Hello friends, good morning and welcome to our YouTube channel. और फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ सेवनटीन ऑफ दिसंबर 2021 के important current affair. So friends, current affairs का सेशन स्टार्ट करने के पहले हमने जो लास्ट डे का सिक्सटीन दिसंबर का करंट अफेयर्स पढ़ा था उसका रिवीजन करते हैं पहले, उसके बाद हम आज के करंट अफेयर्स की स्टार्टिंग करेंगे। तो कल का जो फर्स्ट क्वेश्चन है करंट अफेयर्स का वो है कि अबू धाबी ग्रैंड प्रिक्स 2021 जो है उसका खिताब किसने जीता है? तो इसका आंसर होगा फ्रेंड्स मैक्स वेरस्टेपन ने इस खिताब को जीता है। और ग्रैंड प्रिक्स क्या है? तो एक तरह की ये एफ वन फॉर्मूला रेस है और मैक्स वेरस्टेपन जो है उन्होंने अबू धाबी ग्रैंड प्रिक्स 2021 का खिताब जीता है। और ये इसी के साथ जो मैक्स वेरस्टेपन है वो विश्व चैंपियन बनने वाले ऐसे पहले डच ड्राइवर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, टाइम मैगजीन ने किसे Times person of the year 2021 चुना है? इसका राइट आंसर होगा फ्रेंड्स एलन मस्क को इसलिए चुना गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 13 दिसंबर 2021 को सुपरसोनिक मिसाइल असिस्टेड टॉर्पीडो जिसका शॉर्ट फॉर्म है स्मार्ट का सफल परीक्षण किया गया है। तो इसका सफल परीक्षण किया किसने है? तो इसका आंसर होगा फ्रेंड डीआरडीओ के द्वारा इसका सफल परीक्षण किया गया है। और डीआरडीओ के अनुसार जो इस प्रणाली को जो पनडुब्बी रोधी युद्धक क्षमताओं को बढ़ाने के लिए तैयार किया गया है, जो कि पारंपरिक टॉर्पीडो की रेंज से कहीं अधिक है। फ्रेंड डीआरडीओ जिसका फुल फॉर्म है defence research and development organisation, जिसकी स्थापना हुई थी 1958 को और इसका हेडक्वार्टर है नई दिल्ली और इसके अध्यक्ष है जी सतीश रेड्डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, साढ़े चार दिन का कार्य समाप्त करने वाला विश्व का पहला देश कौन सा बना है? इसका आंसर होगा फ्रेंड्स संयुक्त अरब अमीरात जो है यानी कि यूएई साढ़े चार दिन का कार्य सप्ताह करने वाला विश्व का पहला देश बन गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस यानी कि नेशनल एनर्जी कंजर्वेशन डे 2021 जो है वो कब मनाया गया है? तो इसका आंसर होगा फ्रेंड 14 दिसंबर को यह दिवस मनाया गया है। और इस बार की थीम रही है उसका नाम है आजादी का अमृत महोत्सव, ऊर्जा कुशल भारत यानी कि energy efficient India. Next question है फ्रेंड्स, भारत में इलेक्ट्रॉनिक वाहनों यानी कि ईवी की स्थिति की रिपोर्ट के अनुसार कौन सा राज्य या केंद्र शासित प्रदेश है जिसमें सबसे ज्यादा इलेक्ट्रॉनिक वाहन है? इसका आंसर होगा फ्रेंड्स उत्तर प्रदेश ऐसा राज्य है जिसमें सबसे ज्यादा इलेक्ट्रॉनिक वाहन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, एशियाई रोइंग चैंपियनशिप 2021 का आयोजन कहाँ हुआ है? इसका आंसर होगा फ्रेंड थाईलैंड में इसका आयोजन किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, doctor Ida S Scudder humanitarian oration award 2021 जो है उससे किसे सम्मानित किया गया है? तो इसका आंसर होगा फ्रेंड अजीज प्रेम जी को इस अवार्ड से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पैरा वर्ल्ड ताइक्वांडो चैंपियनशिप 2021 जो है उसमें जो चंदीप सिंह है उन्हें पुरुषों के प्लस 80 केजी स्पर्धा में कौन सा पदक जीता है? इसका आंसर होगा फ्रेंड्स रजत पदक उन्होंने जीता है। फ्रेंड्स अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए और इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। और अगर आप इसके ज़्यादा से ज़्यादा लाइक देते हैं और हमें रिस्पॉन्स देते हैं तो हम आपके लिए और भी अच्छा अच्छा वीडियो कंटेंट प्रोवाइड करेंगे। सो फ्रेंड्स now start करते हैं आज का अपना एक करंट अफेयर्स का सेशन, जिसमें फर्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, ओडिशा के महानिदेशक जो डीजीपी है वो कौन बने हैं? इसका राइट आंसर होगा friends option number C, Sunil Kumar Bansal जो हैं वो ओडिशा के नए डीजीपी बने हैं। फ्रेंड टॉप फाइव डीजीपी जो अभी बने हैं उनको देखते हैं। तो फर्स्ट पे है हरियाणा। हरियाणा के जो डीजीपी बने हैं उनका नाम प्रशांत कुमार अग्रवाल। और सेकंड पे है उत्तर प्रदेश के डीजीपी जिनका नाम है मुकुल गोयल। और थर्ड पे है केरल के डीजीपी जिनका नाम है अनिल कांत। और फोर्थ पे है तमिलनाडु के डीजीपी जिनका नाम है सी शैलेंद्र बाबू। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, किस राज्य के मिथिला मखाना को जीआई टैग प्रदान किया गया है? इसका राइट आंसर होगा फ्रेंड्स हमारा ऑप्शन नंबर डी, बिहार का जो मिथिला मखाना है उसको जीआई टैग प्रदान किया गया है। फ्रेंड जीआई टैग जिसका मतलब होता है जियोग्राफिकल इंडिकेशन, यानी कि किसी भी उत्पाद के लिए एक प्रतीक चिन्ह के समान ये एक टैग होता है और ये जो उत्पाद है उसकी विशिष्ट भौगोलिक विशेष यानी कि उसकी गुणवत्ता और पहचान के आधार पर इस टैग को दिया जाता है। और फ्रेंड बिहार की जो टैग है उनमें और टैग्स जो हैं उसमें है कि मधुबनी पेंटिंग को भी जीआई टैग दिया गया है, कतरनी चावल, मगही पान, सिलाव खाजा और शाही लीची को भी जीआई टैग प्रदान किया गया है। फ्रेंड बिहार के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स देखते हैं। तो बिहार जो है अपना दिवस हर साल 22 मार्च को मनाता है और जो इसका, इसकी जो स्थिति है यानी कि इसका जो स्थान है भारत में क्षेत्रफल की दृष्टि से ये तेरहवां स्थान है और 2 जून 2014 से पहले क्षेत्रफल की दृष्टि से जो बिहार का स्थान था भारत में वो बारहवां था और उसके बाद इसका स्थान तेरहवां हो गया है। और इसकी स्थापना हुई थी 22 मार्च 1912 को और बिहार की राजधानी है फ्रेंड्स पटना। और इसके मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जो जनता दल पार्टी से हैं और बिहार के जो पहले मुख्यमंत्री थे उनका नाम था कृष्णा सिन्हा। फ्रेंड बिहार के गवर्नर है जिनका नाम है फागू चौहान और पहले गवर्नर जो थे उनका नाम था जयराम दास दौलत राम।
बिहार के मुख्य न्यायाधीश जिनका नाम है संजय करोल और बिहार के जो मुख्य लोक नृत्य हैं उसमें है फ्रेंड्स विदेशिया, जाट जतिन, झुमरी, झिझिया, कजरी, पाइका, फगुआ, पानी की, बिरहा, सोहर। और फ्रेंड बिहार की जो लोकसभा सीटों की संख्या है वो है 40, राज्यसभा सीटों की संख्या है 16, विधानसभा सीटों की संख्या है दो सौ तिरालीस। फ्रेंड बिहार के तीन पड़ोसी राज्य हैं जिनमें फर्स्ट है झारखंड, सेकंड पे है उत्तर प्रदेश और थर्ड है हमारा पश्चिम बंगाल। फ्रेंड बिहार का एक पड़ोसी देश भी है जो कि नेपाल से सटा हुआ है। और बिहार के कुछ प्रमुख हवाई अड्डे हैं जिनका नाम है जयप्रकाश नारायण अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा और वाल्मीकि राष्ट्रीय उद्यान जो है वो भी बिहार में ही स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, डिक्शनरी डॉट कॉम ने किस शब्द को 2021 का वर्ड ऑफ द ईयर चुना है? इसका राइट आंसर होगा friends option number B, allyship को डिक्शनरी डॉट कॉम ने 2021 का वर्ड ऑफ द ईयर चुना है। एलीशिप जिसका अर्थ होता है फ्रेंड्स सहयोगी, यानी कि यह शब्द व्यक्तियों, परिवारों, राज्यों या संगठनों द्वारा प्रयासों या हितों के विलय के रूप में परिभाषित करता है। फ्रेंड टॉप फाइव जो वर्ड्स हैं जो वर्ड ऑफ द ईयर रहे हैं उनको देखते हैं। तो फर्स्ट पे है कि मेरियम वेबस्टर डिक्शनरी ने किस शब्द को 2021 का वर्ड ऑफ द ईयर चुना है? तो यह है वैक्सीन को चुना है। नेक्स्ट है कोलिंस डिक्शनरी ने किस शब्द को वर्ड ऑफ द ईयर 2021 चुना है? तो इसका आंसर है एनएफटी को। नेक्स्ट है ऑक्सफोर्ड इंग्लिश डिक्शनरी का जो वर्ड ऑफ द ईयर रहा है वो है वैक्स। और ऑक्सफोर्ड ने किस शब्द को Oxford Hindi of the year 2021-20 के रूप में नामित किया है? तो ये है आत्मनिर्भरता। नेक्स्ट है कैम्ब्रिज डिक्शनरी ने 2021 का वर्ड ऑफ द ईयर चुना है प्रिजर्वेरेंस। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, भारत की पहली ग्रीन हाइड्रोजन माइक्रो ग्रिड परियोजना जो है यानी कि India first green hydrogen micro grid project को किसने शुरू किया है? इसका आंसर होगा friends option number C, NTPC के द्वारा इसको शुरू किया गया है। फ्रेंड्स सार्वजनिक क्षेत्र की जो बिजली कंपनियां हैं यानी कि एनटीपीसी, उसने आंध्र प्रदेश के सिम्हाद्री में एकल ईंधन सेल पर आधारित जो हरित माइक्रोग्रिड परियोजना है उसकी शुरुआत की है। और एनटीपीसी ने सिम्हाद्री जो कि विशाखापट्टनम के पास स्थित है, तो कंपनी के गेस्ट हाउस में इलेक्ट्रोलाइजर का एक उपयोग करके हाइड्रोजन जो उत्पादन के साथ ही एकल ईंधन सेल आधारित इस परियोजना की शुरुआत की है। एनटीपीसी जिसका फुल फॉर्म है national thermal power corporation limited, और ये जो है भारत की सबसे बड़ी बड़ी एक बिजली उत्पादन कंपनी है और इसकी स्थापना हुई थी 7 नवंबर 1975 को। इसका मुख्यालय है नई दिल्ली में और इसके एमडी एंड सीईओ है गुरदीप सिंह। फ्रेंड भारत का पहला हमारा क्वेश्चन का टाइप है, तो इसमें हम कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखते हैं। तो इसमें फर्स्ट है, कोरोना वैक्सीन की दूसरी डोज लगाने वाला भारत का पहला राज्य जो बना है वो है हिमाचल प्रदेश। नेक्स्ट, देश में पहली बार ड्रोन से हुई दवाओं की डिलीवरी।
डिलीवरी जो शुरू की है वो राज्य है मेघालय। नेक्स्ट है, भारत का पहला घास संरक्षण केंद्र जिसका उद्घाटन हुआ है रानीखेत उत्तराखंड में। नेक्स्ट है, पाँच शहरों में मेट्रो संचालित करने वाला पहला राज्य जो बना है वो है उत्तर प्रदेश। और नेक्स्ट है फ्रेंड, देश की पहली रामायण सर्किट ट्रेन किस रेलवे स्टेशन से चली है? तो इसका आंसर होगा फ्रेंड सफदरगंज से यह ट्रेन चली है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड यानी कि पीसीबी के नए कार्यकारी अधिकारी यानी कि सीईओ कौन बने हैं? इसका आंसर होगा friends option number C Faisal Hasnain जो है वो पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के नए सीईओ बने हैं। और फैसल हसनैन जो है वसीम खान की जगह लेंगे फ्रेंड्स। और पीसीबी जिसका फुल फॉर्म है पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड, और पाकिस्तान में क्रिकेट खेल को यही रेगुलेट करता है जैसे भारत में बीसीसीआई रेगुलेट करता है। और इसकी स्थापना हुई थी 1949 में और इसके अध्यक्ष हैं फैसल हसनैन जो कि नए बने हैं अभी। फ्रेंड टॉप फाइव क्रिकेट से जुड़े जो सीईओ हैं उनको देखते हैं। तो अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद यानी कि आईसीसी के सीईओ हैं जॉफ एलार्डिस और बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड यानी कि बीसीबी के सीईओ हैं जिनका नाम है निजामुद्दीन चौधरी। और England and Wales cricket board के सीईओ हैं उनका नाम है टॉम हैरिसन। और न्यूजीलैंड क्रिकेट बोर्ड के जो सीईओ हैं उनका नाम है डेविड वाइट। और ऑस्ट्रेलिया के जो क्रिकेट के जो सीईओ है उनका नाम है केविन रॉबर्ट्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, 15 दिसंबर 2021 को हमारे जो लौह पुरुष सरदार वल्लभ भाई पटेल की कौन सी जयंती मनाई गई है? तो इसका आंसर होगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर सी, इकहत्तरवीं जयंती मनाई गई है। फ्रेंड्स सरदार वल्लभ भाई जो पटेल हैं इनका जन्म हुआ था 31 अक्टूबर 1875 को गुजरात के खेड़ा में इनका जन्म हुआ था। और इनकी मृत्यु जो हुई थी वो 15 दिसंबर 1950 को मुंबई में दिल का दौरा पड़ने के कारण इनकी मृत्यु हो गई थी। और सरदार वल्लभ भाई पटेल जिनके नाम पे स्टैचू ऑफ यूनिटी भारत के पहले जो हमारे गृह मंत्री थे सरदार वल्लभ भाई पटेल जी, उनकी प्रतिमा है। और यह जो स्थित है गुजरात के केवड़िया में एक सौ बयासी मीटर विश्व की जो है सबसे ऊँची प्रतिमा है और इसका उद्घाटन इनकी एक सौ तिरालीसवीं जयंती पर किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, आत्मनिर्भर भारत रोजगार योजना यानी कि एबीआरवाई के अंतर्गत लाभार्थियों की सबसे अधिक संख्या किस राज्य में है? इसका राइट आंसर होगा friends option number D, Maharashtra में सबसे अधिक संख्या है। और श्रम और रोजगार राज्य मंत्री है जिनका नाम है रामेश्वर तेली, उन्होंने इस एबीआरवाई यानी कि आत्मनिर्भर भारत रोजगार योजना की रिपोर्ट जारी किया है। और इसमें रोजगार पैदा करने के लिए जो कोविड नाइन्टीन महामारी के दौरान इस योजना की शुरुआत की गई थी और इसकी जो सबसे ज्यादा इसमें लाभार्थी हैं वो महाराष्ट्र में सबसे ऊपर हैं और महाराष्ट्र के बाद गुजरात और उसके बाद कर्नाटक में है।
टॉप थ्री में जो स्टेट्स है उनमें फ़र्स्ट है हमारा महाराष्ट्र, सेकेंड है गुजरात और थर्ड पे रहा है हमारा कर्नाटक। और इसको जो जारी करता है वह श्रम और रोज़गार मंत्रालय। फिर महाराष्ट्र के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट देखते हैं। तो इसकी राजधानी है मुंबई, इसके मुख्यमंत्री हैं उद्धव ठाकरे जो कि शिवसेना पार्टी से हैं और इसके गवर्नर है भगत सिंह कोश्यारी और यहाँ के मुख्य न्यायाधीश है जिनका नाम है दीपांकर दत्ता और महाराष्ट्र के राजकीय पशु गिलहरी और राजकीय पक्षी जो है कबूतर और यहाँ का जो राष्ट्रीय वृक्ष है वो है आम। फ्रेंड, महाराष्ट्र का छह पड़ोसी राज्य हैं जिनमें फ़र्स्ट है गोवा, कर्नाटक, तेलंगाना, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश और गुजरात। नेक्स्ट फ्रेंड, महाराष्ट्र में लोकसभा सीटों की संख्या जो है वो है 48 और राज्यसभा सीटों की संख्या है 19 और विधानसभा सीटों की संख्या है दो सौ अट्ठासी। फ्रेंड, भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र यानी कि बीएआरसी का जो मुख्य मुख्यालय है वो महाराष्ट्र राज्य के ही मुंबई शहर में स्थित है। फ्रेंड, भारतीय रिज़र्व बैंक, भारतीय स्टेट बैंक और bank of India, central bank of India, union bank of India, Axis bank, HDFC bank, ICICI bank, Yes bank और Kotak Mahindra bank, SEBI, NSE, BCCI, BSE, इन सभी का जो हेडक्वार्टर है वो मुंबई में स्थित है। और मुंबई के महाराष्ट्र के जो प्रमुख हवाई अड्डे हैं उनमें हमारा छत्रपति शिवाजी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा जो कि मुंबई में है और दूसरा है बाबा साहब अंबेडकर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा जो कि नागपुर में है। और महाराष्ट्र के कुछ प्रमुख मंदिर है जिनमें फ़र्स्ट है कैलाश मंदिर जो कि एलोरा में है, एलोरा, और सिद्धि विनायक मंदिर जो कि मुंबई में है और महाबलेश्वर मंदिर जो कि महाराष्ट्र में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, भ्रष्टाचार की शिकायतें ऑनलाइन दर्ज कराने वाले डिजिटल प्लेटफॉर्म जिसका नाम है लोकपाल ऑनलाइन का उद्घाटन किसने किया है? इसका राइट आंसर होगा friends option number B, Pinaki Chandra Ghosh के द्वारा इसका उद्घाटन किया गया है। और देश के जो नागरिक हैं Lokpal online dot government dot in का इस्तेमाल कर सकेंगे क्योंकि अब भ्रष्टाचार की शिकायतें भी ऑनलाइन की जा सकेंगी। और इस लोकपाल को सिर्फ़ डाक, ईमेल या हैंड डिलीवरी के ज़रिए शिकायतें की जा सकती थी पहले, लेकिन अब जो हमारे जस्टिस है पिनाकी चंद्र घोष, उन्होंने लोकपाल ऑनलाइन का शुभारंभ किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, नौवीं पैरा वर्ल्ड ताइक्वांडो चैंपियनशिप 2021 का आयोजन कहाँ हुआ था? इसका राइट आंसर होगा friends option number D, Tokyo Japan में इसका आयोजन किया गया था। फ्रेंड 9 से 12 दिसंबर 2021 तक तुर्की के इस्तांबुल में नौवीं पैरा वर्ल्ड ताइक्वांडो चैंपियनशिप का आयोजन किया गया था और इसका जो आयोजन स्थल है वो है तुर्की के इस्तांबुल में और इसका जो संस्करण रहा है वो है नौवां। फ्रेंड तुर्की जो एक एशिया महाद्वीप में स्थित है और इसकी करेंसी है टर्किश लीरा और यहाँ के राष्ट्रपति जिनका नाम है Recep Tayyip Erdogan. Last question है फ्रेंड्स आज का, भारतीय मूल के किस व्यक्ति को अमेरिका व्हाइट हाउस यानी कि कार्मिक कार्यालय का प्रमुख किसे नियुक्त किया गया है? इसका राइट आंसर होगा friends option number D, Gautam Raghavan को इसका नियुक्त किया गया है। और ये जो गौतम राघवन है वो कैथरीन रसेल की जगह लेंगे। फ्रेंड, आज का जो हमारा टेस्ट क्वेश्चन है वो है watershed how we destroyed India's water and how we can save it. इस पुस्तक को लिखा किसने है? तो फ्रेंड्स, इसका जो आंसर है वो आप अपने कमेंट बॉक्स में जरूर मेंशन करिएगा। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो कम से कम इस वीडियो को लाइक जरूर करिएगा फ्रेंड्स, ताकि हम आपके लिए और भी अच्छे अच्छे वीडियोस ला सकें। Thank you.